Refer to example 5 section 14.4 chapter 14। तो ये मैंने वहाँ से एक उसका जो चार्ट था उसकी कॉपी ले ली यहाँ पे। Find the probability that a student of the class was born in August. तो हमें ये कुछ डाटा दिया गया है, ठीक है, और हमें ये फाइंड आउट करना है कि आप ये Probability निकालो कि हम रैंडमली क्लास में से एक बच्चा अगर सिलेक्ट करें तो उसकी क्या Probability है कि वो August मंथ में पैदा हुआ था, इसकी क्या Probability है। देखो ये हमारे पास क्या है, ये हमें डाटा दिया गया है, ठीक है। तो डाटा के बेस पे जब हम Probability निकालते हैं उसको हम बोलते हैं एक्सपेरिमेंटल Probability. अगर इसके बारे में अच्छे से नहीं पता तो जो टॉप राइट कॉर्नर में लिंक मैं दे रहा हूँ पहले उसको जरूर देख लेना। एक्सपेरिमेंटल Probability क्या कहती है, वो ये कहती है कि जो इवेंट, जैसे ये अगस्त मंथ में पैदा होना ये एक इवेंट है, ठीक है, इस इवेंट की जितनी फ्रीक्वेंसी है, इस इवेंट की जितनी फ्रीक्वेंसी है उसको टोटल रिजल्ट से डिवाइड कर दो तो वो Probability हो जाएगी इस इवेंट के होने की। यानी कि अगस्त मंथ में जितने बच्चे पैदा हुए हैं उनका काउंट और उसको क्लास में जितने टोटल बच्चे हैं उनके काउंट से डिवाइड कर दो। ओके राइट, तो हमारे पास इवेंट क्या है, बॉर्न इन August. तो पहले मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि मेरा इवेंट जो है उसको मैं ई बोल देता हूँ, वो है बॉर्न इन August, ठीक है। तो मुझे Probability ऑफ ई यानी कि इस इवेंट की Probability निकालनी है, और वो क्या होगी कि इस इवेंट के होने की जितनी फ्रीक्वेंसी है यानी कि जितने बच्चे अगस्त मंथ में पैदा हुए हैं उनका काउंट, उसको टोटल नंबर ऑफ रिजल्ट्स से आप डिवाइड कर दो, वो आपकी Probability हो जाएगी। टोटल नंबर ऑफ रिजल्ट्स मतलब total students in the class. तो सबसे पहले हम फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करते हैं और total number of results find out करते हैं इस चार्ट के बेस पे। अब देखो ये जो मुझे चार्ट दिया गया है ये है मंथ्स ऑफ बर्थ और ये है कितने बच्चे किस किस महीने में पैदा हुए उसका चार्ट। देखो चार्ट वाले क्वेश्चंस बड़े आसान होते हैं, ये देखने में जितने कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं ना ये उतने ही ईजी होते हैं। कैसे, जब आप इसको देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। देखो जनवरी में कितने बच्चे पैदा हुए, 3, तो यहाँ मैं 3 लिख लेता हूँ। फेब्रुअरी में कितने बच्चे पैदा हुए, 4, यानी कि ये एक क्लास के बच्चों का डाटा है कि उस क्लास के 4 बच्चे जो हैं उनका डेट ऑफ बर्थ जो है वो फेब में आता है। मार्च वालों में 2 हैं और मैं बाकियों पे फटाफट नंबर लिख देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे नंबर लिख दिए। अब टोटल कितने बच्चे हैं जितना ये काउंट है, राइट। तो ये मैंने बच्चों का काउंट डाल दिया कि जनवरी में इतने बच्चे पैदा हुए, फरवरी में इतने, तो इनका पहले हम लोग टोटल काउंट कर लेते हैं। तो ये टोटल आ गए मेरे पास 40 स्टूडेंट्स, तो इस क्लास में 40 स्टूडेंट्स हैं टोटल, ठीक है। अब इनमें से कितने बच्चे हैं जिनका डेट ऑफ बर्थ जो है वो अगस्त में आता है, यानी कि वो अगस्त बॉर्न है, वो है सिर्फ और सिर्फ 6। तो 6 को मैं 40 से डिवाइड कर दूंगा और वो Probability आ जाएगी कि अगर मैं रैंडमली उस क्लास में से एक बच्चा पिक करता हूँ तो कितने चांसेस हैं कि मैं वो वाले बच्चे को सिलेक्ट करूँ जो अगस्त मंथ में पैदा हुआ है। तो यानी कि ये कितना आ जाएगा, this is equal to six divided by forty which is equal to three by twenty. इसको फर्दर सॉल्व करना चाहते हो कर दो, नहीं तो यहाँ पर भी आंसर छोड़ सकते हो। This is right. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.